युक्रेन की राज़ानी कीव में एक महिला अपने बेटे का शव टांक में पड़ा देख बिलख बिलख कर रोने लगी। बताया गया कि रूसी सैनिकों ने हत्या के बाद उसके बेटे का शव पेट्रोल पंप के टांक में फेग दिया था। जिसे देखकर वो बेसुध हो गई और अपने जवान बेटे की मौत से दुखिये महिला जोर-जोर से रोती दिखी। इस दौरान उसने अपने बेटे को कई बार आवाज भी दी। इसके बाद वो अपने बेटे के अगम में घुटनों के बल वहीं जमीन पर बैट गई लेकिन उसकी आँखों से आसू बेहते रहे। बाद में वहां मौजूद लोगों ने उसे संभाला। फिर उस जगह पर रेस्क्यू आपरेशन चलाया गया जिसमें शामिल लोग रसीयों की मदद से शव को टांक से बाहर निकालते दिखे। बाद में जैसे ही टांक से शव को बाहर निकालने का काम पूरा हुआ वो महिला फिर उस तरफ दौड पड़ी लेकिन वहां तैनाद सुरक्षा कर्मियों ने उसे रोक दिया। बताया गया कि सर्च ओपरेशन के दौरान इस पेट्रोल पंप के टांक से दो शव बरामत किये गए।